आठ दिसंबर को महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव मुजीब पठान ने बुटीबोरी पुलिस इंस्पेक्टर के माध्यम से केंद्र को दिए एक बयान में कृषि विरोध काले कानून को निरस्त करने की मांग की है, जो किसानों सहित सभी गरीब लोगों को निर्वासित कर रही है। और साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि भारत बंद का जवाब देते हुए बुटीबोरी में सभी लोगों ने अपने व्यापारिक प्रतिष्ठान बंद कर दिए और भारत बंद का समर्थन किया। मोदी सरकार ने कृषि और किसानों के खिलाफ साजिश करके देश में हरित क्रांति को नष्ट करने की साजिश रची है। यह सरकार दुनिया के किसानों, खाद्य देने वाले किसानों और खेतीहर मजदूरों को गुलाम बनाने की कोशिश कर रही है। कुछ कानून केवल खाद्य किसानों के लिए ही नहीं है। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि जहां बासठ करोड़ किसान, श्रमिक और 250 से अधिक किसान संगठन की इस काले कानून का विरोध कर रहे हैं, वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसानों के साथ अमानवीय रूप से चार्ज और अत्याचार कर रहे हैं। nagpur जिला उपाध्यक्ष बाबू भाई पठान, सुधीर देवताले, राजू गावंडे, यूसुफ शेख, बबलू चकोले, सुधाकर कैकड़ी, नागेश गिरहे, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी नेता और कृषि उत्पादन बाजार समिति के पूर्व अध्यक्ष अहमद बाबू शेख, जिनिंग प्रेसिंग के अध्यक्ष प्रकाश भाऊ नागपुरे, nagpur के अध्यक्ष संजय चिकटे, विष्णु माथनकर, प्रदीप चंदेल, दामू गुजर, प्रकाश पवार, मंगेश सावने, शिवसेना नेता दिलीप माथनकर, तुषार डे। इस अवसर पर पार्षद Sarfaraz Shaikh, Manoj Dhoke, Sunil Kite, Akash Ingole, youth Congress, NSUI, NCP, महिला कांग्रेस और महाविकास अघाड़ी के सभी कार्यकर्ता उपस्थित थे।